Hello, welcome to abhimanu IAS. My name is M S Hussain और आज हमारे साथ हैं रितु बंसीवाल, जिन्होंने हरियाणा सिविल सर्विसेज में HCS एग्जीक्यूटिव पोस्ट को सिक्योर किया है। तो आज हम इनसे जानेंगे कि क्या जर्नी रही इनकी एक स्टूडेंट से एक ऑफिसर बनने की, और इनसे ये भी जानेंगे कि क्या स्ट्रैटेजी इन्होंने अपनाई कि प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए और इंटरव्यू के लिए। तो सबसे पहले मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा पूरे इंटायर अभिमन्यु टीम के तरफ से रितु बंसीवाल का इनके सिलेक्शन के लिए। Congratulations Ritu.
Thank you, thank you sir, thank you so much.
जी रितु, सबसे पहले तो ये बताइए आप कि जब आपने फर्स्ट टाइम रिजल्ट देखा या फिर सुना तो क्या रिएक्शन था आपका और आपके घर वालों का?
Sir normal जो मतलब सब बहुत खुश थे क्योंकि ये पिछले पाँच साल की मेहनत है जो फाइनली एक हार्डवर्क था वो देखने को मिला।
जी।
तो सब मेरी फैमिली में सर हर कोई बंद हर कोई इवन सिंगल मेरे सारे रिलेटिव सब बहुत खुश थे। तो सर बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था।
जी।
इसको मैं वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर सकती कि कितनी खुशी है मुझे इस एग्जाम को क्लियर करने के बाद।
जी, चलिए, और ये बताइए कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है?
सर मैं गुरुग्राम में रहती हूँ।
जी।
मैंने अपनी schooling Saint Michael senior secondary school से की है, गुरुग्राम से ही।
जी।
उसके बाद सर मैंने केमिस्ट्री ऑनर्स किया है Shri Venkateshwara college, university of Delhi. Sir फिर मैंने मास्टर्स के एंथ्रोपोलॉजी में, वो मैंने इग्नू से किया है और उसी के साथ साथ मैंने प्रिपरेशन की थी सर।
जी। जी। तो आप जब प्रिपरेशन कर रहे थे तो कोई अ, मतलब जॉब के साथ कर रहे थे या फिर सिर्फ प्रिपरेशन ही कर रहे थे आप?
अ, नहीं सर, मैं सिर्फ प्रिपरेशन कर रही थी, मैंने कोई जॉब ज्वाइन नहीं की थी।
जी। जी। तो अ, अगर हम लोग बात करें कि स्ट्रैटेजी की, कि प्रीलिम्स की स्ट्रैटेजी क्या थी, क्योंकि प्रीलिम्स में दो पेपर होता है, एक तो जीएस होता है, उसके साथ साथ आपके सीसेट होते हैं।
जी जी सर। जी
ब- हालाँकि सीसेट आपका क्वालिफाइंग है, लेकिन फिर भी अ, बहुत सारे बच्चों को टाइम देना पड़ता है। तो आपने किस टाइप से मैनेज किया था या फिर किसको कितना टाइम दिया था? बहुत सारे जीएस पेपर में भी आपके कोई, आप जैसे साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो तो जीएस के पेपर कई कोई बहुत सारे वीक होते हैं या फिर कोई स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है, तो विश- मतलब वीक पॉइंट पे आपने कितना टाइम दिया, किस टाइप से उसको मैनेज किया, या फिर स्ट्रॉन्ग पॉइंट को कैसे अपने अपने मजबूती के साथ लेके गए एग्जाम में, तो उसके बारे में कुछ बताइए।
सर राइट, प्रीलिम्स में दो पेपर होते हैं, जीएस और सी सेट में।
जी।
सर जीएस के जो भी सब्जेक्ट्स थे, polity, history, geography, economics, science, sir वो क्योंकि मैं यूपीएससी की तैयारी कर रही थी तो मेरे लिए उतना मुश्किल नहीं था इन सब्जेक्ट्स को पढ़ना सर।
जी।
तो मैंने सबसे ज्यादा ध्यान साइंस पर दिया था। पता नहीं उस, उस टाइम मैंने साइंस पर क्यों दिया, और लकीली इस बार HCS में साइंस का पोर्शन भी बहुत ज्यादा आया था, साइंस और हिस्ट्री सर।
जी। जी। जी।
और सर उसके बाद जो सी सेट है सर, मैं डेली एक घंटा पढ़ती थी एग्जाम से कुछ 1.5 मंथ्स पहले, प्रॉपर जब हम पढ़ाई करते हैं प्रीलिम्स के लिए, तो डेली मैं 1.5 आवर्स सी सेट को देती थी और बाकी का सर जो भी टाइम होता था मैं जीएस को देती थी, including current affairs and Haryana static GK.
जी। जी। Ji.
Ji sir.
जी। और सीसेट के लिए मतलब कितना टाइम देते थे आप?
Sir 1.5 hours daily.
Daily मतलब अ, जी।
पीवाईक्यूज होते थे। हाँ जी सर, वो उनको प्रैक्टिस करती थी, पीवाईक्यूज जो होते थे सर, यूट्यूब पे कुछ वीडियोस वगैरह देख ली सी सेट से रिलेटेड, तो इस तरह से मैं करती थी सर।
जी। जी। और
तो सी सेट को टाइम देना जरूरी है क्योंकि क्वालिफाइंग है, विदाउट क्वालिफाइंग दिस सब्जेक्ट हम नहीं प्रीलिम्स क्लियर कर सकते, तो इसीलिए सी सेट को टाइम देना बेहद जरूरी है।
जी।
और अब क्योंकि हर ईयर वो टफ भी होता जा रहा है सी सेट की अगर हम बात करें तो।
जी जी जी। जी क्योंकि यूपीएससी के पैटर्न में भी पूछा जा रहा है। पहले तो मतलब एचसीएस का अलग पैटर्न था, अब पैटर्न जो चेंज हुआ है उस मतलब यूपीएससी का पैटर्न पे आ गया है, तो आपको सी सेट में भी ध्यान देना चाहिए।
जी। इक्वली टाइम देना पड़ेगा, इक्वली नहीं बट एटलीस्ट उसको 1.5 आवर्स डेली हम दे सकते हैं पर डे, तो वो भी सफिशिएंट होगा।
जी। जी। और अगर हम लोग बात करें कि मेंस की, अ, क्योंकि मेंस में आपके ऑप्शनल भी होता है, जीएस पेपर भी होते हैं, पेपर इस टाइप से होते हैं, तो उनको किस टाइप से आपने प्रिपेयर किया था?
जी सर।
क्या वो साथ साथ ही चल रहे थे आप प्रिपरेशन में?
सर मेंस का मेरा, अ, प्रीलिम्स के बाद ही मैंने जो 3 महीने का टाइम मिला था तब ज़्यादा किया था सर। उससे पहले मेरी मेंस की ज़्यादा तैयारी थी नहीं।
जी।
नोट्स वगैरह सर जो मेरे बने हुए थे वो काफ़ी हेल्पफुल थे, अ, प्रिपरेशन के टाइम पर।
जी।
सर जीएस की अगर मैं बात करूँ तो टेस्ट सीरीज जो होती है सर सॉल्व, मैंने जीएस के लिए वो पढ़ा था सर।
हम्म, हम्म, जी।
जो टेस्ट सीरीज सॉल्व आती है सर वो काफ़ी हेल्पफुल थी क्योंकि वो क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में होता है, सारा सिलेबस वहाँ पे कवर हो जाता है।
जी।
उसके बाद सर ऑप्शनल जो मेरा एंथ्रोपोलॉजी है उसके लिए बस सर मैंने एक ही बुक की थी, वो अक्षत जैन सर ने जो लिखी है, जो आईएएस हैं 2019 बैच के, उन, उनके द्वारा लिखी गई है, तो मैंने सिर्फ वो बुक से पढ़ा था क्योंकि बेसिक तो कवर था, बस थोड़ा वहां से मैंने रिवाइज किया था सर।
जी। जी। जी।
उसके बाद सर हिंदी इंग्लिश वो भी डेली करना पड़ता था क्योंकि हरियाणा में हिंदी इंग्लिश की इक्वल वेटेज है सर, दोनों को मिला के 200 मार्क्स का पेपर बनता है, हिंदी 100 इंग्लिश 100।
जी। जी। जी।
तो सर उसको भी डेली टाइम देना, जो भी पीवाईक्यूज थे सर वो प्रैक्टिस करना खुद से, और कोई अगर मेंटोर होता था तो सर उनको जाकर चेक कराना या ऑनलाइन चेक कराना, तो इस तरह से सर चारों सब्जेक्ट्स को डेली करना पड़ता था।
जी। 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 और ऑप्शनल की ऑप्शनल का क्या किया था आपने कि ऑप्शनल क्या मतलब जब प्रीलिम्स के साथ साथ ही प्रिपरेशन किया था या फिर जब आपने प्रीलिम्स क्लियर हुआ उसके बाद से स्टार्ट किया?
जी सर। सर प्रीलिम्स से पहले मेरा सिलेबस कवर तो हो चुका था, लेकिन जब प्रीलिम्स एकदम पास आया तो मैंने ऑप्शनल छोड़ दिया था 1 मंथ।
जी। जी। जी।
तो उससे पहले मेरा सिलेबस कवर था एंथ्रोपोलॉजी का, और उसके बाद सर मेंस, जब प्रीलिम्स हो गया तो जब मेंस के लिए तैयारी करनी थी तो सर फिर दोबारा से मैंने ऑप्शनल स्टार्ट कर दिया था।
अच्छा। और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस की, अ, कैसे किया आपने कि अ, एक तो आपको पता है लेंदी पेपर आता है इसमें, तो आंसर राइटिंग किस टाइप से किया था आपने आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस?
जी सर। जी सर, ये एक क्वेश्चन होता है सबका आंसर राइटिंग का सर, बट मैं अगर अपनी बात करूँ सर, मैंने ज्यादा आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं की सर।
जी। जी।
ना तो सर टाइम थोड़ा नहीं मिल पाया क्योंकि प्रीलिम्स के बाद एकदम से मेंस देना था सर, और सिलेबस भी कंप्लीट करना था क्योंकि ये एग्जाम जैसे हम जानते हैं हरियाणा का स्केड्यूल इतनी जल्दी सारा चीजें हो गई थी सर।
जी। हम्म,
तो सर इसमें बस मेरा मेन फोकस था कि मैं अपना कंटेंट एक तो डेवलप कर लूँ जो मुझे लिखना है, उसके बाद सर जो मैंने कुछ टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी वो मैंने बस प्रैक्टिस किया था।
जी। जी।
जी।
तो वीक में एक टेस्ट दे दिया सर। तो ऐसे अगर फोर वीक्स भी मिले तो सर फोर टू फाइव टेस्ट मैंने लिखे थे बस।
जी।
तो उसी से सर आंसर राइटिंग मैंने देख लिया था और टाइम मैनेज हो जाता है एग्जाम में अगर आपके पास कंटेंट हो तो, और आपको पता हो कि भाई क्या पढ़ा और क्या लिखना है, तो सर टाइम मैनेज हो जाता है।
जी।
बट आंसर राइटिंग चलो मैंने नहीं की, but it is very important कि अगर हमारे पास टाइम है तो हम आंसर राइटिंग जरूर करें।
बिल्कुल
हम टू आंसर्स पर डे लिख सकते हैं, वो भी मोर देन सफिशिएंट है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो और अ, जैसे कि अ, ये मेरा अगला क्वेश्चन आपके आंसर राइटिंग से ऊपर ही है कि अ, जैसे कि ये जो को, अगर हम लोग पिछले पेपर देखें, मेंस का पेपर देखें तो बहुत ही लेंदी पेपर था।
जी सर। जी सर।
ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट ने अ, वो पेपर तीन घंटे में ख़त्म ही नहीं कर पाए।
जी सर।
ठीक है, तो आपने कैसे मैनेज किया था उस तीन घंटे में उतने लंबे पेपर को?
जी सर। जी सर। सर अगर मैं जीएस की बात करूँ तो ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, फोर्टीन मार्क्स के टेन क्वेश्चंस एंड सिक्स मार्क्स के टेन क्वेश्चंस। सर मैंने फोर्टीन मार्क्स के क्वेश्चन से स्टार्ट किया था और बिल्कुल सारे तो नहीं आते थे, बट सर स्पीड बहुत मायने रखती है सर।
जी। जी। जी।
वहाँ पे स्पीड आपको बिल्कुल देखनी है और ये नहीं कि हम एक ही क्वेश्चन में अपना सारा टाइम लगा दें कि अगर हमें उसका सब कुछ आता है तो हम सब कुछ वहाँ लिख दें।
जी।
हमें सर इक्वल टाइम देना पड़ेगा सारे क्वेश्चंस में, तो ये हमें ध्यान रखना था।
जी।
सर ये चीज काफी बच्चों से हुआ है कि उन्होंने सिक्स मार्कर वाले पहले अटेम्प्ट कर लिए, फोर्टीन मार्क्स वाले छूट गए, और फोर्टीन मार्क्स वाले छूट जाएंगे सर तो नंबर बिल्कुल ही कम हो जाएंगे।
जी। जी। जी।
तो उस टाइम पता नहीं कैसे, बट मैंने फोर्टीन मार्क्स से ही शुरू किया और सर ढाई घंटे आई गेस टू आवर्स में मेरे फोर्टीन मार्क्स के कवर हुए थे टेन क्वेश्चंस।
जी।
उसके बाद सर सिक्स मार्क्स का मैंने अटेम्प्ट किया था टेन क्वेश्चंस।
जी।
तो सर वहां पे मुझे एक घंटा लग गया था। बट सारे आंसर्स में अगर मैं कहूँ कि मेरी क्वालिटी अच्छी थी तो वो गलत होगा। सब आंसर्स में क्वालिटी भी अच्छी नहीं थी, राइटिंग भी अच्छी नहीं थी, बट मेरा पेपर कंप्लीट हुआ था।
जी।
बस मैंने यही सोचा था कि मुझे पेपर कंप्लीट करना है सर।
जी, मतलब आपको पूरा क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना था जल्दी जल्दी।
मेरे को अटेम्प्ट करना था सर, क्योंकि हमें पूरा तो नहीं पता होगा सबके बारे में, बट थोड़ा बहुत हम सब जानते हैं हर क्वेश्चन के बारे में। तो सर मेरा तो ये था कि मुझे सारे क्वेश्चंस करने हैं, बट ऐसा नहीं है कि अगर आप एक छोड़ दोगे, अगर छूट गया तो भी उससे आपके कुछ मार्क्स पे ज्यादा असर पड़ेगा, अगर बाकी में आपने अच्छा लिखा है तो सर हो जाता है कि एक दो छूट जाते हैं।
जी। जी।
जैसे ऑप्शनल में मेरा सर सिक्स मार्क्स का एक छूट गया था, बट मैंने जीएस में ये इंश्योर किया कि नहीं मैं छोड़ूंगी नहीं, मैं सारा ही करूंगी।
जी। जी।
तो स्पीड बहुत मायने रखती है सर, स्पीड और आप कितनी जल्दी से उसको समझ पा रहे हो, क्वेश्चन को लिख पा रहे हो टू द पॉइंट.
बिल्कुल। जी। और अगर हम लोग बात करें इंटरव्यू प्रिपरेशन की, तो इंटरव्यू प्रिपरेशन कैसे किया था? क्योंकि अ, जो अ, अगर हम लोग रिजल्ट देखें, मेंस का रिजल्ट के जैसे ही निकला था उसके दस दिन बाद ही इंटरव्यू था।
जी जी।
इतने कम शॉर्ट टाइम में कैसे मैनेज करना, या फिर पैनिक हो जाते हैं बहुत सारे स्टूडेंट कि इतने कम टाइम मिला है प्रिपरेशन करें, तो उसको एक तो सबसे पहले अपने आप को अ, थोड़ा संतुलित बनाए रखना, संतुलन पे बनाए रखना और प्रिपरेशन भी करना, तो उसको कैसे मैनेज किया था आपने?
जी सर। जी सर। जी सर, सेवनटीन्थ को रिजल्ट आया था सर और एटीन को सारा स्केड्यूल आ गया था कि इंटरव्यू है।
जी।
तो सर बहुत ही कम टाइम था, क्योंकि मेंस जब हो गया था उसके बाद पढ़ाई तो की थी बट इंटरव्यू के तरह से नहीं की थी।
जी।
और ये थर्ड सर है, थोड़ा डाइसी रहता है कि पता नहीं सिलेक्शन होगा मेंस में नहीं होगा।
जी।
बट सर जैसे इंटरव्यू का आया तो उस टाइम पर सर पैनिक तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर पैनिक करोगे तो फिर नेक्स्ट टेन डेज में आप कैसे सर्वाइव करोगे।
हम्म।
जी।
थोड़ी बहुत टेंशन होती थी, बट, uh, क्योंकि I was fortunate कि मेरी एक फ्रेंड के साथ मैं पढ़ रही थी, तो हम दोनों ने काफ़ी हद तक अपने आप को मतलब इंटरव्यू की तरह हमने एक दूसरे से पूछा हर एक चीज़, अपना जो भी सर जैसे हरियाणा स्टैटिक है उसको कवर किया, डेली सर उसको 1 आवर दिया, हरियाणा करंट अफेयर से सर उसको कवर किया, उसके बाद सर जो भी हमारी हॉबीज है अपना बायोडेटा उसको धीरे धीरे कवर किया सर, और जो नेशनल करंट अफेयर्स है वो भी सर डेली 1 आवर देने पड़े थे क्योंकि वो भी करना जरूरी था सर।
जी। हम्म। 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 जी।
एंथ्रोपोलॉजी को मैंने दोबारा से पढ़ा क्योंकि ऑप्शनल के बारे में पूछ लेते हैं। तो सर हर दिन मतलब 8 टू 10 आवर्स इंटरव्यू के लिए तैयारी की थी, जो भी सर 10 दिन मिले थे, और इस बीच से मॉक इंटरव्यूज वगैरह हुए थे तो वो दिए।
हम्म। जी।
तो उससे एक थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाता है मॉक इंटरव्यूज देने के बाद कि किस तरह से पूछा जा रहा है, किस तरह से बोलना है, किस तरह से बैठना है सर, तो वो हेल्प करता है।
जी।
बट मेरा इंटरव्यू जो था रियल वो बिल्कुल ही डिफरेंट था सर। मुझसे कुछ भी नहीं पूछा गया था रिलेटेड टू हरियाणा और, एंथ्रोपोलॉजी, कुछ भी नहीं, वो एकदम रैंडम स्टार्ट हुआ।
जी।
बट चलो लकीली सब चीजें हो गई। लेकिन, अ, ये सारी चीजें बट करनी पड़ेगी, जो भी हमारा सब्जेक्ट है, जो भी हरियाणा है, वो हमें बहुत अच्छे से करके जाना पड़ता है कोई इंटरव्यू सर।
जी। आ, बस मेरा अगला क्वेश्चन यही था कि कोई ऐसा इंसिडेंट मतलब आप अगर शेयर करना चाहो कि हमारे स्टूडेंट से या फिर आने वाले स्टूडेंट से, कि जब आपने इंटरव्यू प्रिपरेशन के लिए इंटरव्यू जब देने गए थे तो कोई ऐसा इंसिडेंट जो आप शेयर करना चाहो।
जी सर। जी सर, पहले तो सर मेरी जो, अ, मैं मुझसे पहले 2 लड़कियों का और हुआ था सर, 2 फीमेल कैंडिडेट थे जस्ट मुझसे पहले गए थे। तो जैसे ही सर मैंने एंट्री की तो एकदम से वो एक, एक बहुत अच्छा एनवायरनमेंट बन गया। तो उन्होंने बोला कि नारी शक्ति का चल रहा है क्योंकि एकदम से तीन तीन back to back candidate female candidates आ रही हैं।
hmm,
तो सर स्टार्टिंग बहुत अच्छी हुई थी।
जी।
फिर उन्होंने सबसे पहले सर मुझसे यही पूछा था कि इंट्रोडक्शन नहीं लिया सर, कि जैसे हम नॉर्मली हमने देखा है यूपीएससी इंटरव्यूज में पूछते हैं कि tell, tell us something about yourself, इस तरीके का नहीं था।
हम्म, हम्म,
उन्होंने सिंपल पूछा कि आपने क्या ग्रेजुएशन किया है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन, अ, केमिस्ट्री में क्यों नहीं किया।
हम्म,
फिर सर ऐसे शुरू हुआ था कि आपका अगर ये नहीं करना तो आप क्या करना चाहोगे, आपका कुछ बैकअप प्लान। और उसके बाद सर मेरा जो इंटरव्यू था वो बेसिकली था मिनिस्ट्री कैसे फॉर्म होती है, मिनिस्ट्री कैसे बनती है, ट्राइब्स का कुछ था सर कि ट्राइब्स कुछ उन्होंने बताई थी वो कहाँ पे लोकेटेड हैं, कुछ सर ऐसे उन्होंने पूछ लिया था कि लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हो गई, कुछ स्टैटिक था सर।
हम्म, हम्म,
एक जो सबसे, अ, मतलब अच्छा जो एक्सपीरियंस था जो मेरे लास्ट, अ, मेंबर जिन्होंने पूछा था कि उन्होंने बहुत एक इंटरेस्टिंग सा मुझसे फैक्ट पूछा था कि बस उन्होंने बोला मैं एक ही सवाल पूछूँगा और मैं पूछूँगा ही नहीं, और वो ये था कि कुछ कोई एक ऐसे चीफ मिनिस्टर थे जो इंडिपेंडेंट बने थे, तो उनका नाम मुझे बताना था बट वो मुझे याद नहीं था।
हम्म, जी।
तो वहाँ से उन्होंने मतलब बहुत सा मतलब इंटरव्यू में नर्वस तो होते ही हैं लेकिन एनवायरनमेंट बहुत अच्छा बना देते हैं, बच्चा बहुत कंफर्टेबल हो जाता है और कंफर्टेबली इंटरव्यू देते हैं सर।
जी। जी।
तो मेरा एक्सपीरियंस अच्छा था।
जी।
दो मेरे इंटरव्यू में इतने अच्छे मार्क्स नहीं आए क्योंकि ज्यादा मुझसे पूछा ही नहीं, लेकिन I had a really good experience.
जी। चलिए, अ, रितु, अ, आप अगर जैसे कि आपको पता है कि 2023 का नोटिफिकेशन एचसीएस का आ चुका है, ठीक है, बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं, अ, जो आपके साथ इंटरव्यू भी जिन्होंने दिया, ठीक है, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पाया, और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो लगातार प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन नहीं हो पा रहा है उनका सिलेक्शन, और नए स्टूडेंट भी आ रहे हैं, अ, एचसीएस का सिलेक्शन देंगे, तो उनके लिए अगर कोई मैसेज आप देना चाहो तो।
Ji sir. Ji sir. Ji sir. Ji sir.
जी सर, बिल्कुल सर। अ, ये एग्ज़ाम सिविल सर्विसेज कोई भी हो, चाहे पीसीएस हो चाहे यूपीएससी हो, टफ तो होता है सर। जर्नी भी बहुत टफ होती है और हिम्मत भी टूटती है। मैं भी पिछले पाँच साल से मेहनत कर रही हूँ, लेकिन अ, सिर्फ अगर इस साल किसी का नहीं हुआ तो सर मेरी तो यही उन लोगों से एक गुजारिश है कि वो बिल्कुल हिम्मत ना छोड़े। और बहुत जल्दी नोटिफिकेशन आ गया है सर, उनकी प्रिपरेशन भी अच्छी खासी है, वो दोबारा से इस चीज़ में लग जाए सर।
जी।
और अ, दूसरा सर जो काफ़ी टाइम से कर रहे हैं वो अभी अपना कुछ एक बैकअप प्लान भी लेकर चले, क्योंकि ज़रूरी है सर ये सारी चीज़ें। उसके अलावा सर जो नए कैंडिडेट्स इसके लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं, बिल्कुल अपना जो भी बेसिक बुक्स हैं वो अपना कवर करे, सिलेबस कवर करे, पीवाईक्यूज को देखे सर, सिलेबस का जो भी पॉइंट है उसको कवर करे, एक ऑप्शनल को डिसाइड करे, उसके लिए प्रिपेयर करे।
जी।
साथ साथ मेंस की अगर आंसर राइटिंग के लिए टाइम है तो उसको टू आंसर्स पर डे लिखे सर।
जी।
जितना हो सके सर मॉक्स वगैरह जो होते हैं, टेस्ट सीरीज घर पर लाकर ही सॉल्व करे।
जी।
और रिवीजन सर, रिवीजन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इंटरव्यू की प्रिपरेशन हो जाती है अगर आपका मेंस का अच्छे से बहुत कवर है तो, क्योंकि कंटेंट वही है, सब कुछ वही है, बस आपको बस बोलना आना चाहिए और क्लियर होना चाहिए आपके माइंड में कि आपको बोलना क्या है इंटरव्यू में।
जी। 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 जी।
बाकी सर ये बहुत अच्छा एक एग्जाम है सिविल सर्विसेज, जो भी इसमें करना चाहता है बिल्कुल आए।
जी जी।
और अपना लेकिन दो, मैं तो अब ये बोलना चाहूंगी कि दो साल तक का टारगेट लेकर चले कोई भी जो न्यू कैंडिडेट है।
जी जी जी।
उसके बाद उनको अपना बैकअप सोचना चाहिए अगर दो साल में नहीं होता है तो, बट बिल्कुल आप कोशिश करें और आपका इसी एक साल में ही निकल जाए।
जी।
तो सर मेरी यही बच्चों से गुजारिश है जो भी आना चाहते हैं कि बहुत हिम्मत से हिम्मत रखें, क्योंकि हिम्मत टूटेगी बार बार, लेकिन ये डुएबल एग्जाम है, हर कोई निकाल सकता है अगर मेहनत आप कर रहे हो तो।
जी। जी बिल्कुल।
जी सर।
थैंक यू रितु, आपने हमें टाइम दिया, आपने कीमती वक्त हमें दिया, और आई होप जो आपने इनपुट दिया है बच्चों को वो आप उनसे बहुत कुछ सीखने को है उसमें, ठीक है।
Thank you sir.
तो थैंक यू आप आने के लिए हमारे पास, and congratulations once again, and best wishes for your best wishes for your future.
जी सर। Thank you sir, thank you so much. Thank you sir, thank you so much sir.